हलो एब्रीवन कैसे हैं आप सब आज बनाने जा रही हूं बेबी सॉक्स जिसे बनाने के लिए देखिए मैंने दो कलर की बूल ली है और टेन नंबर्स अलाई ली हुई है तो देखिए सबसे पहले इसमें मैं फंदे डालूँगी फंदे मैं सिंगल धागे से डाल रही हूँ इस तरह से ऐसे एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ इसी तरीके से मैं इसमें 36 फंदे डालूँगी और आप इसी तरीके से यतना बड़ा चेहिए आप उसे साफ से फंदे ले लीजिए यह देखिए यहाँ पर मैं ने 39 फंदे डाल लीए आप देखिए यहां से हम इसको औल्टा विल्ला बनेगे तो देखिए आप सीधा भी बुन सकते है ऐसे दोनों तरफ से इसको ऐसे ही बुनना है और देखिए इस तरह की दोनों तरफ की चार रो टोडल बनाऊंगी मैं तो दो गाट इस्टेच इधर आ जाएंगी उसके बाद मैं आपको दिखाती हूँ यह देखिये सीवे तरफ दो गाट इस्टेच आगई है यहनि कि 3 रो मैंने टोडल बनाए है आप देखिये यहां से हम उल्टे तरफ से कलर चैंज खरेंगे इस तरह से अब मैं क़हसेब दो रो बनाऊंगी मैं आप देखें यहां से फिर से में यलो कलर लगाऊंगी के अधर поз कम बढ़ें आप देखेंसे फिर से में चारों यलो की बनाऊंगी इधर से ले जाऊंगी बापस उल्टा बनते हुए आऊंगी फिर इदर से फिर वापस इदर से यहां पर मैंने चार रो बना लिए हैं दो गांटिष्टे चाह गई हमारे पास पलट लेंगे अब यहां से फिर से हम यह वाला कलर लगाएंगे और इसकी दो रो बनाऊंगी इदर से वह उल्टी और उधर से दिए उम्हें इसकी दो रो बना लिए यहां पर दो रो मैंने कंप्रीट कर लिए आप देखिए यलो से फिर से चार रो बनाऊंगी यहां देखिए यालो कलर लगा लिया छे तरफ से ऐसे, आप देखिए, इस तरह की 2 रो बना लेतियों मैं, 4 हो जाएंगी दोनों तरप, यह देखिए, यहाँ पर मैं नहीं है, 4 रो बना ली है, और देखिए, टोटल यहाँ पर हमारी 16 रो बन गई है, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ यह हैं, तो दोनों तरप क तो यहां से देखिए मैं फंदे घटाऊंगी तो मैं यहां पर तीन जगे फंदे डिवाइट करूंगी 12 इदर और 12 इदर 12 सेंटर में तो यहां से देखिए मैं 12 फंदे क्लोज करूंगी इस तरीके से एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ, दस, ग्यारे, 12 यह देखिए 12 फंदे मैंने बंद कर दिये आप देखिए यहां से मैं उल्टा बुनते हुए जाऊंगी और 12 ही फंदे उधर से बंद करूंगी सेंटर के 12 फंदे रह जाएंगी लाश्ट तक मैंने इसको बना दिया पलट लेंगे इसको आप देखिए यहां से हम 12 फंदे इधर से भी बंद कर देंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारे, बारे यह देखिए इस तरह से यह दोनों तरफ मैंने ऐसे बंद किये हैं सेंटर में फंदे रह गए हैं आप देखिए इनको मैं उलटा-उलटा बुनूँगी आप देखिए यहां से इतना बन गया आप मैं इसका जो बेवी का तलबा होता है उसको बुनूँगी तो यह आप अपने असाब से बना लीजिए बच्चे का प्यर के सबसे तो यहां से देखिए इसको हम दोनों है यह देखिए यहां पर मैंने टोटल 22 रो बनाई है दौनों तरब की एक दो तीन चार पाँच छे साथ आठ नौ दस ग्यारे ग्यारा दूनी बाइस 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 बना के कम्प्रीट की आप देखिए इदर से हम इन फंदों को बंद कर देंगे लोकाई करते हुए इस तरी यह देखिए लाज तक कर दिये अब देखिए इस दागे कट करके इस फंदे में से निकाल दोंगे यह देखिए इस तरह से यह बन के कम्प्रीट हो गई अब मैं इसको सिलूंगी तो देखिए इस वाले कौने को मैं यह देखिए ऐसे फोल्ड करूंगी यहां तक यह देख यहां से मैं पकड़ लेती हूँ इसको मिलाते हुए और यहां से मैं ऐसे यह बहुत ही एजी है बहुत ही जल्दी बनके कंप्लीट हो जाती है यह देखे यहां तक मैंने सिल्दी आप देखे इस वाले को ऐसे रखेँगे कि इसके ऊपर यहां से इस तरह से आब मैं इनको व् साथ करके ऐसे पहले सिलूंगी और फिर यह चीज यहां से सिलूंगी इस तरह से मिलाते हुए तिनों को पकड़ लेंगे और यहां से इस कौनर से आप देखिए इसको यहां से ऐसे पकल लोंगी हुए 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 यहां पर इसे पका कर देंगे थाकि यह खुले नहीं और ऐस्ता धागा इसको कट कर देंगे यह देखिए इस तरह से बनके कंप्लीट हो गई और देखिए न्यूबन बेबी से लेके चार-पांच महीने के बच्चे के आरम से आ जाएगी और इसी तरीके से आप बड़ी बना सकते हैं देखिए यह बेस भी इसका काफी अच्छा बना हुआ है और इसकी फिटिंग भी यह निकलती भी नहीं है बेबी के पैर से पिनाने में भी कोई दिक्कत नहीं होती दिखिए यहां से इस तरह से और यहां पर आप चाहें तो एक बटन लगा सकते हैं और अगर आपको मारा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और सब्सक्राइब और शेर जर कोई तो हूआ हुआ है धितृ आपको आपको कि लेखने। के अटने अटने शे disgर शा से कansas से अटने खाहे जार अटने बार का